Hello friends, welcome to our YouTube channel civil services dream. तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग जनरल स्टडी में ENVIRONMENT के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं उन्हें डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो आइए फिर आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, इको मार्क उन भारतीय उत्पादों को दिया जाता है जो शुद्ध एवं मिलावट रहित हों, प्रोटीन समृद्ध हों, पर्यावरण के प्रति मैत्रीपूर्ण हों या फिर आर्थिक दृष्टि से व्यवहार में हों। तो क्वेश्चन वन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी, पर्यावरण के प्रति मैत्रीपूर्ण हों। इकोमार्क का प्रयोग उन भारतीय उत्पादों पर लगाया जाता है जिनके उत्पादन में पर्यावरण को क्षति ना हुई हो, ठीक है। अर्थात इसका मतलब ये हो जाएगा कि पर्यावरण के प्रति वो मैत्रीपूर्ण हो, यानी पर्यावरण को नुकसान पहुंचाए बिना ही उन उत्पादों का जो है उत्पादन हो सके, ठीक है, प्रोडक्ट्स को बनाया जा सके। और ये जो प्रमाण पत्र है ये ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड द्वारा 1991 में दिया गया था, ठीक है। ये इको मार्क जो है वो कब दिया गया था? 1991 में दिया गया था, ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू। क्वेश्चन टू में है, 50 से अधिक देशों द्वारा समर्थित संयुक्त राष्ट्र का मौसम परिवर्तन समझौता कब प्रभावी हुआ था? ऑप्शंस हैं 21 मार्च उन्नीस सौ चौरानबे को, 21 मार्च उन्नीस सौ पंचानबे को, 21 जून उन्नीस सौ छियानबे को या फिर 21 जून 1999 को। तो क्वेश्चन टू का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए, 21 मार्च उन्नीस सौ चौरानबे को। संयुक्त राष्ट्र संघ का मौसम परिवर्तन समझौता जो है वो 21 मार्च उन्नीस सौ चौरानबे को प्रभावी हुआ, लागू हुआ, ठीक है। इस समझौते में विश्व के 50 देशों से अधिक देशों का समर्थन प्राप्त था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री। क्वेश्चन थ्री में है, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? ऑप्शंस यहाँ पे देख लेते हैं। पारिस्थितिकीय विज्ञानों का केंद्र बंगलुरु, भारतीय वन्य प्राणी संस्थान देहरादून, भारतीय वन प्रबंधन संस्थान अहमदाबाद और हिमालयी पर्यावरण एवं विकास का गोविंद वल्लभ पंत संस्थान अल्मोड़ा। तो इसमें से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो क्वेश्चन थ्री का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी, भारतीय वन प्रबंधन संस्थान। तो क्वेश्चन थ्री का सही आंसर था ऑप्शन सी, भारतीय वन प्रबंधन संस्थान अहमदाबाद। देखिए ये सही सुमेलित कैसे नहीं है, क्योंकि भारतीय प्रबंधन संस्थान, ठीक है, यहाँ पे वन प्रबंधन नहीं, भारतीय प्रबंधन संस्थान अहमदाबाद के सहयोग से 1984, 1984 में भोपाल में भारतीय वन प्रबंधन संस्थान की स्थापना की गई। अहमदाबाद में नहीं बल्कि भोपाल में।
ठीक है, तो इस वजह से ये सही सुमेलित नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर। क्वेश्चन फोर में है, दो भिन्न समुदायों के बीच का संक्रांति क्षेत्र कहलाता है। ऑप्शंस हैं इकोटाइप, इकेड, इकोस्फेयर या फिर इकोटोन। तो क्वेश्चन फोर का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी, इकोटोन। दो भिन्न समुदायों के बीच का संक्रमण क्षेत्र इकोटोन कहलाता है। इसमें दो बायोम के बीच का मतलब ये कहा गया है कि दो बायोम जो है उनके बीच का जो संक्रमण क्षेत्र है वो क्या है, इकोटोन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव। क्वेश्चन फाइव में है, पारिस्थितिक तंत्र में तत्वों के चक्रण को क्या कहते हैं? तत्वों का जो चक्रण होता है उसकी साइकिलिंग को क्या कहते हैं? ऑप्शंस हैं रासायनिक चक्र, जैव भू रासायनिक चक्र, भूवैज्ञानिक चक्र या फिर भू रासायनिक चक्र। तो क्वेश्चन फाइव का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी, जैव भू रासायनिक चक्र। पारिस्थितिक तंत्र में तत्वों का जो चक्रण होता है वो जैव भू रासायनिक चक्र के अंतर्गत होता है। तो कैसे? पारिस्थितिक तंत्र के तत्वों के चक्रण को जैव भू रासायनिक चक्र कहते हैं। प्रकृति में विभिन्न तत्व चक्रीय रूप में एक साइकिल के रूप में एक जीव से दूसरे जीव में स्थानांतरित होते हैं और पुनः प्रकृति में लौट जाते हैं। ठीक है, इस प्रक्रिया को ही खनिज प्रवाह या फिर ये जो ये चक्र है वो जीव खनिज प्रवाह तथा ये जो चक्र है वो जीव मंडल में होते हैं। ठीक है, इसी वजह से इसे जैव भू रासायनिक चक्र कहते हैं। जैसे इसमें आ सकता है नाइट्रोजन चक्र आएंगे, फास्फोरस चक्र आएंगे। ठीक है, तो ये जो है सारे जैव भू रासायनिक चक्र के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स। क्वेश्चन सिक्स में है, एक मनुष्य के जीवन को पूर्ण रूप से धारणीय करने के लिए आवश्यक न्यूनतम भूमि को क्या कहते हैं? ऑप्शंस हैं जीवजात, पारिस्थितिकीय पदछाप, जीवोम या फिर निकेत। तो क्वेश्चन सिक्स का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी, पारिस्थितिकीय पदछाप। इसमें होता क्या है, पारिस्थितिकीय पद चिन्ह, पदछाप कहिए पद चिन्ह, ठीक है, पृथ्वी के पारिस्थितिक तंत्र पर मानवीय मांग का एक मापक है। ये मानव की मांग की तुलना पृथ्वी की पारिस्थितिक के पुनरुत्पादन की क्षमता जो है उसके साथ ये करता है। ठीक है, मतलब हम ये कह सकते हैं कि ये मानव जो आबादी है इसके द्वारा उपभोग किए जाने वाले जो संसाधन है उनका जो पुनरुत्पादन होता है, फिर से उनका जो उत्पादन किया जाता है और उससे उत्पन्न जो अपशिष्ट हैं उनके अवशोषण और उसे हानि रहित हानि रहित बना करके लौटाने के लिए ज़रूरी जैविक उत्पादक भूमि जो है और समुद्री क्षेत्र की मात्रा को ये दर्शाता है। कौन? पारिस्थितिकी पदछाप। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन। क्वेश्चन सेवन में है, निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सुमेलित है? ऑप्शंस हैं biosphere reserve Edward Suess, ecosystem A P D Candolle, ecology A G Tansley, जैव विविधता रीटर।
तो क्वेश्चन सेवन का जो सही आंसर है वो है option A, biosphere reserve Edward Suess. Biosphere reserve जो ये टर्म है, ये इस शब्द का सबसे पहले सर्वप्रथम प्रयोग जो है वो एडवर्ड सुएस ने किया था, ठीक है। तो ये जो है ये सही सुमेलित है। बाकी यहाँ पे जो दिया गया है इकोसिस्टम एपीडी कंडोल, एपीडी कंडोल ने नहीं बल्कि इकोसिस्टम टर्म जो है वो एजी, एजी टॉन्सले, ठीक है, एजी टॉन्सले ने क्या दिया था, इकोसिस्टम टर्म दिया था। उसके बाद इकोलॉजी है, इकोलॉजी टर्म जो है वो एजी टॉन्सले ने नहीं बल्कि अर्नस्ट हैकल ने दिया था, अर्नस्ट हैकल, ठीक है। तो ये जो इकोलॉजी टर्म है वो अर्नस्ट हैकल ने दिया था। और लास्ट में आता है जैव विविधता, ठीक है, तो बायोडाइवर्सिटी टर्म जो है वो दिया था रीटर ने नहीं बल्कि रेमंड, बायोडाइवर्सिटी जो टर्म सबसे पहले यूज किया था वो Raymond F, Raymond F Das man ने, ठीक है। तो इसलिए क्वेश्चन सेवन का जो सही आंसर है, जो सही सुमेलित है, वो ऑप्शन ए है, biosphere reserve Edward Suess. Next question है क्वेश्चन नंबर एट। क्वेश्चन एट में है, निम्नलिखित आर्द्र क्षेत्रों में किन्हें रामसर का दर्जा प्राप्त है? ऑप्शंस यहाँ पे देख लीजिए, चिल्का झील, लोकटक झील, केवलादेव, वुलर झील। नीचे दिए गए कोड से सही उत्तर चुनिए। केवल एक तथा दो, केवल दो तथा तीन, एक दो तथा तीन या फिर सभी। तो क्वेश्चन एट का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी, सभी। तो देखिए यहाँ पे ये जो रामसर अभिसमय जो था, ठीक है, तो ये जो रामसर था उसके अंतर्गत भारत के कुल सैंतीस आर्द्र क्षेत्रों को रामसर आर्द्र क्षेत्र का दर्जा प्राप्त किया गया। ये एक अनुसंधान था, इसके अंतर्गत जो सैंतीस आर्द्र क्षेत्र हैं उनको रामसर आर्द्र क्षेत्र का दर्जा प्राप्त था। इसी में ही चिल्का झील, लोकटक, केवलादेव जो पक्षी विहार है और वुलर झील जो है, ये चारों ही इसमें शामिल हैं। यहाँ पे ये देखना है कि जो पहले यानी कि इसी वर्ष जो है प्रेजेंट टाइम, ये इस वर्ष दस क्षेत्रों को सम्मिलित किया गया, दस आर्द्र क्षेत्र, और इससे पहले जो टोटल होते थे आर्द्र क्षेत्र वो सत्ताईस थे, ठीक है। इस वर्ष जो है वो दस क्षेत्रों को सम्मिलित किया गया है। और एक जो है इनमें जो ऑप्शंस दिए गए हैं चिल्का झील, लोकटक झील, केवलादेव और वुलर झील, ये सब जो है रामसर का दर्जा प्राप्त ये आर्द्र क्षेत्रों में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन। क्वेश्चन नाइन में है निम्नलिखित में से कौन कौन सी एजेंडा ट्वेंटी वन की सही परिभाषा है? ऑप्शन है यह मानवाधिकारों की रक्षा हेतु संयुक्त राष्ट्र संघ यूएनओ की कार्य योजना है, यह नाभिकीय निरस्त्रीकरण पर 21 अध्यायों की पुस्तक है, यह 21वीं सदी में विश्व पर्यावरण संरक्षण हेतु एक कार्य योजना है, यह दक्षिण एशिया क्षेत्रीय सहयोग संघ सार्क की आगामी बैठक में अध्यक्ष के चुनाव हेतु एजेंडा है। तो ये क्या है?
क्वेश्चन नाइन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी, यह 21वीं सदी में विश्व पर्यावरण संरक्षण हेतु एक कार्य योजना है। क्या? एजेंडा 21। ठीक है, एजेंडा 21 में क्या था कि संयुक्त राष्ट्र संघ की एक स्वैच्छिक कार्य योजना, ये एजेंडा मतलब कि संयुक्त राष्ट्र संघ की अपनी इच्छा से इनकी ये कार्य योजना तैयार की गई थी। इसका उद्देश्य ये था कि इक्कीसवीं सदी में जो वैश्विक पर्यावरण है उसको संरक्षित करना, और ये कार्य योजना 1992 में रियो डी जेनेरियो, 1992 में जो रियो डी जेनेरियो जो इसमें क्या हुआ था कि इसमें संपन्न पर्यावरण एवं विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन में प्रारंभ किया गया था। कहने का मतलब है 1992 में ही रियो डी, रियो डी जेनेरियो में इस पर्यावरण संबंधी जो भी मुद्दे थे, ठीक है, उनको संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन में इसको जो है इसको शुरुआत की गई थी। ठीक है, और इसमें मेनली पर्यावरण से संबंधित इसमें बातें कही गई थी कि इक्कीसवीं सदी में जो विश्व पर्यावरण संरक्षण हेतु जो कार्य योजना है, जिसमें वैश्विक पर्यावरण, पूरा विश्व का जो भी पर्यावरण है उसमें जो भी प्रदूषण हो रहा है उस संबंधित इसमें एजेंडे में बात कही गई थी। ठीक है, तो क्वेश्चन नाइन का जो सही आंसर है ऑप्शन सी है। नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन। क्वेश्चन टेन में है, राजीव गांधी पर्यावरण पुरस्कार दिया जाता है श्रेष्ठतर योगदान के लिए। ऑप्शंस हैं वन रोपण तथा परती भूमि के संरक्षण में, स्वच्छ प्रौद्योगिकी एवं विकास में, वन्यजीव संरक्षण में, पर्यावरण पर हिंदी पुस्तक लेखन में। तो क्वेश्चन टेन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी, स्वच्छ प्रौद्योगिकी एवं विकास में। स्वच्छ प्रौद्योगिकी के लिए राजीव गांधी पर्यावरण पुरस्कार, ये जो पुरस्कार है ये उन औद्योगिक जो इकाइयां हैं उनको दिया जाता है जो नई प्रौद्योगिकी को अपनाने या उनके विकास में योगदान देते हैं, जिससे पर्यावरणीय प्रदूषण में कमी आती है। ठीक है, तो इसलिए हम कह सकते हैं कि जो राजीव गांधी पर्यावरण पुरस्कार है वो स्वच्छ प्रौद्योगिकी एवं विकास के क्षेत्र में दिया जाता है। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो यहीं पे ही एंड होती है। Thanks for watching.